नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड से बंगाल जा रहा जहाज पलटा, आठ ट्रक समेत कई लोग डूबे। राजमहल से मानिकचक पश्चिम बंगाल के बीच चलने वाली फेरी सेवा के मालवाहक जहाज के साथ सोमवार की देर हादसा हो गया। उस पर लदे आठ ट्रक गंगा में डूब गए। बता दें, हादसे के बाद छह ट्रक ड्राइवर व चार खलासी को लोगों ने गंगा से बाहर निकाल लिया है। जहाज का एक स्टाफ व शेष ट्रकों के ड्राइवर व खलासी फिलहाल लापता है। उन लोगों की खोजबीन की जा रही है। रांची स्थित भारतीय मौसम विज्ञान केंद्र से मिली जानकारी के अनुसार अगले दो से तीन दिन तक ठंड से कोई राहत नहीं मिलेगी, लेकिन 48 घंटे बाद न्यूनतम तापमान में 2.4 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटे में झारखंड में मौसम शुष्क रहा। बता दें, सबसे अधिक तापमान 29 डिग्री चाईबासा में रहा, जबकि बोकारो का न्यूनतम तापमान 9.1 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। बिरसा मुंडा जयंती पर बंगाल में रहेगी छुट्टी। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने सोमवार को बांकुड़ा के खातरा में कार्यक्रम को संबोधित करते हुए आदिवासियों के लिए कई योजनाओं की घोषणा की। इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने बिरसा मुंडा की जयंती पर अगले वर्ष से राज्य में सरकारी छुट्टी की घोषणा की है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने देश के गृह मंत्री अमित शाह के दौरे पर कटाक्ष करते हुए कहा कि अमित शाह ने बिरसा मुंडा का अपमान किया है। सिर्फ वोट के समय राजनीति के लिए वे समाज के विशिष्ट लोगों से सम्मान का दिखावा करते हैं। बाबूलाल, बंधु तिर्की और प्रदीप यादव के खिलाफ दल बदल का मामला पर सुनवाई 17 दिसंबर को। झारखंड विधानसभा चुनाव 2019 में झारखंड विकास मोर्चा से सिंबल पर निर्वाचित तीन विधायकों बाबूलाल मरांडी, प्रदीप यादव और बंधु तिर्की के खिलाफ स्पीकर न्यायाधिकरण में दसवीं अनुसूची के तहत दर्ज दल बदल के मामले में पहली सुनवाई सोमवार को हुई। स्पीकर रविंद्र महतो ने बाबूलाल मरांडी को दल बदल के मामले में अपना पक्ष रखने के लिए तैयारी करने का समय देते हुए अगली सुनवाई 17 दिसंबर को निर्धारित की है। झारखंड में टीबी के मरीजों की कोरोना जांच 24 से 30 नवंबर तक। राज्य में टीबी के मरीजों में कोरोना और कोरोना के मरीजों में टीबी के संक्रमण का पता लगाने के लिए मंगलवार से अभियान चलाया जाएगा। इसके लिए स्वास्थ्यकर्मी घर घर जाकर मरीजों की स्क्रीनिंग करेंगे। बता दें, यह अभियान 24 से 30 नवंबर तक चलाया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी ने राज्य के सभी उपायुक्तों को पत्र लिखकर इस बाबत दिशा निर्देश दिया है। इसमें वैसे मरीज जिन्हें कोरोना से ठीक होने के बावजूद खांसी समेत अन्य परेशानी है, उनमें टीबी के संक्रमण का पता लगाने के लिए उनकी जांच की जाएगी। वहीं टीबी के वैसे मरीज जिनमें कोरोना जैसे लक्षण हैं, उनकी कोरोना की जांच की जाएगी।
बिना मास्क घूमने पर 10 घंटा की जेल। देश में कोरोना की दूसरी लहर आने की आशंका व्यक्त की जा रही है। कई राज्यों और बड़े महानगरों में इसका असर भी दिखने लगा है। बता दें, प्रशासन ने रांची में कोरोना के नियमों का उल्लंघन करने वालों पर कड़ी कार्रवाई करने का निर्देश दिए हैं। इस बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगलवार को झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren के साथ कोविड 19 पर अंकुश को लेकर एक समीक्षा बैठक भी करेंगे। कोरोना की रोकथाम के लिए रांची जिला प्रशासन ने सड़क और सार्वजनिक स्थलों पर बिना मास्क लगाने वाले व्यक्ति की कोरोना जांच कराने और उसे 10 घंटे तक अस्थायी जेल में रखने का निर्देश दिया है। पलामू उपायुक्त ने मत्स्य गव्य पशुपालन के कार्यों की समीक्षा की। पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने सोमवार को कृषि सहकारिता, उद्यान, मत्स्य गव्य एवं पशुपालन विभाग के कार्यों की समीक्षा की। समीक्षा बैठक में उन्होंने कार्यों के प्रगति लाने सहित अन्य निर्देश दिए। उपायुक्त ने कृषि विभाग की समीक्षा में सबसे पहले प्रखंडों में 24 नवंबर से 27 तथा 2 दिसंबर को लाभुकों को केसीसी के आच्छादित करने वाले शिविर की तैयारी की समीक्षा की। उन्होंने बैठक में मौजूद कृषि पदाधिकारी को शिविर में एटीएम तथा बीटीएम से सहयोग लेने की बात कही। खूंटी उपायुक्त ने पेंशन की समीक्षा की। खूंटी उपायुक्त शशि रंजन के निर्देशानुसार पेंशन अदालत का आयोजन किया गया। इस दौरान विभिन्न विभागों के तहत लंबित पेंशन के मामलों की समीक्षा की गई। मौके पर अपर समाहर्ता अरविंद कुमार ने संबंधित विभाग के अधिकारियों को लंबित पेंशन के मामले का निस्तारण कर पेंशन अदालत की अगली बैठक में संबंधित अद्यतन प्रतिवेदन के साथ उपस्थित होने का निर्देश दिया है। झारखंड में दामादों के नाम पर बसा है एक गांव। झारखंड के सरायकेला खरसावां जिले में एक गांव दमादों से बसा है। बता दें, इसी वजह से इस गांव का नाम भी जमाई पाड़ा पड़ गया है। पूरा गांव उड़िया भाषियों का है, जहां दमादों को जमाई कहा जाता है, लेकिन बोलचाल में आसान होने की वजह से इनका नाम जमाई पाड़ा हो गया। बता दें, आदित्यपुर औद्योगिक क्षेत्र से सटा यह गांव लगभग उसी समय बसा था जब आदित्यपुर औद्योगिक क्षेत्र का गठन हुआ था। रांची के लोक गायक मधु मंसूरी को निनाद सम्मान। साहित्यिक सांस्कृतिक संस्था नीलांबर द्वारा सामाजिक योगदान के लिए निनाद सम्मान झारखंड आदिवासी आंदोलन से जुड़े गायक गीतकार मधु मंसूरी हंसमुख को देने की घोषणा की गई है। बता दें, नागपुरी भाषा के प्रसिद्ध गायक मधु मंसूरी हंसमुख के गीतों ने झारखंड के आदिवासी आंदोलन को नई राह दिखाई है। झारखंड के लोगों के बीच उनके गीत खासे लोकप्रिय है। उनके गीतों ने झारखंड क्षेत्र में सांस्कृतिक मशाल का काम किया है।
झारखंड में 219 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से अड़सठ, बोकारो उनतीस, चतरा दो, देवघर दस, धनबाद तेरह, पूर्वी सिंहभूम सत्ताईस, गढ़वा चार, गिरिडीह तीन, गोड्डा एक, गुमला दो, हजारीबाग दस, जामताड़ा एक, कोडरमा दो, लातेहार चार, लोहरदगा ग्यारह, पलामू आठ, रामगढ़ नौ, साहिबगंज चार, सरायकेला तीन, सिमडेगा एक, पश्चिमी सिंहभूम चार मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख सात हज़ार छः सौ अठासी है, जबकि एक लाख चार हज़ार पाँच सौ तैंतीस लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ तिरपन की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या इक्यानवे लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ बाईस है, जबकि छियासी लाख तीन हज़ार पाँच सौ पचहत्तर लोग स्वस्थ हुए और एक लाख चौंतीस हज़ार दो सौ चौवन की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस सैंतीस हज़ार चार सौ दस मिले हैं। भारत में एक्टिव केस चार लाख सैंतीस हज़ार आठ सौ पंद्रह है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस बाईस सौ दो है। झारखंड के पाँच प्रमुख जनजातियों की प्रथाओं का होगा अध्ययन। झारखंड की पाँच प्रमुख जनजातियों के प्रथागत अधिकारों व प्रथाओं का तुलनात्मक अध्ययन किया जाएगा। इसके लिए ऐसे जनजातीय समूहों का चयन किया गया है जिनकी सांस्कृतिक विरासत, लोक परंपरा अन्य बत्तीस जनजाति समुदायों से काफ़ी उन्नत और समृद्ध हैं। बता दें, इनमें संथाल, उरांव, मुंडा, हो, खड़िया और चेरो सम्मिलित हैं। आलू प्याज के बढ़ते दामों से चिंतित झामुमो विधायक सीता सोरेन ने सीएम Hemant Soren से जनता को राहत पहुँचाने की अपील की है। बता दें, दस रुपये प्रति किलो बिकने वाला आलू प्याज आज पचास रुपये से साठ रुपये तक बिक रहा है। बिहार से झारखंड आने वाले बसों की सीटें तीन दिनों तक के लिए फुल हो गई है। रांची उपायुक्त छवि रंजन ने त्यौहार मनाकर दूसरे राज्यों से आने वाले को कोरोना जाँच कराने की अपील की है। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कहा है कि विधायक बंधु तिर्की ने प्रेस वार्ता करके सरकार के विभिन्न विभागों में भ्रष्टाचार होने की बात कही है। जो भाजपा हमेशा भ्रष्टाचार की बात कहा करती थी, आज उसे विधायक तिर्की ने भी स्वीकारा है। रांची सांसद संजय सेठ ने अर्जुन मुंडा की बड़ी बहन के निधन पर अपनी गहरी संवेदना प्रकट की है। झारखंड कांग्रेस भवन में पार्टी के वरिष्ठ नेता एकीकृत बिहार सरकार के मंत्री रहे ओपी लाल के निधन के बाद सोमवार को शोक सभा का आयोजन किया गया। आलोक कुमार दुबे ने मुख्यमंत्री Hemant Soren को पत्र लिखकर आगामी फरवरी महीना में दसवीं और बारहवीं बोर्ड की होने वाली परीक्षा को लेकर आवश्यक छूट देने की अपील की है। रेल मंत्रालय ने रेल कर्मियों को देश में कहीं भी रेलवे अस्पताल में इलाज कराने की सुविधा दे दी है। बता दें, इसके लिए रेल कर्मियों को यूनिक मेडिकल आइडेंटिटी पोर्टल में रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। धन्यवाद।